प्रदेश विधानसभा के मानसून सत्र के चौथे दिन आज सदन में प्रश्नकाल के दौरान काफी हंगामा हुआ। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने सदन सरकार से पूछा कि सराज विधानसभा के थुनाग में पूर्व सरकार ने बागवानी कॉलेज बनाने के लिए 300 करोड़ का प्रावधान किया था, लेकिन वर्तमान सरकार कॉलेज का निर्माण करना नहीं चाहती और इसे किसी दूसरी जगह शिफ्ट करने की योजना बना रही है। इस पर बागवानी मंत्री और मुख्यमंत्री के जवाब से असंतुष्ट विपक्ष नारेबाजी करते हुए वॉकआउट कर गया, जिसके बाद सदन की कार्रवाई को दोपहर दो बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। जयराम ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस सरकार ने मंडी जिला के साथ भेदभाव किया और सत्ता में आते ही संस्थानों को बंद करने का काम किया है। उन्होंने कहा कि मंडी शिवधाम सरदार पटेल यूनिवर्सिटी को बंद किया, अब बागवानी कॉलेज को भी खत्म करने का सरकार काम कर रही है, जो स्वीकार्य नहीं है।
सराज विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत थुनाग में एक हॉर्टिकल्चर कॉलेज हमने शुरू किया था और उसकी फॉरेस्ट क्लियरेंस करने के बाद 205 बीघा जमीन उस कॉलेज के नाम पर की गई है। जब हमने इस बात को पूछा तो कारण ये गोल मोल करके मंशा इसके पीछे ये है, या तो इस कॉलेज को बंद करना है या इस कॉलेज को यहां से शिफ्ट करना है। मंडी का शिवधाम बंद कर दिया, मंडी का मेडिकल यूनिवर्सिटी का काम वो उसको बंद कर दिया, मंडी के सरदार पटेल यूनिवर्सिटी को बंद कर दिया, कांगड़ा में धर्मशाला में सेंट्रल यूनिवर्सिटी का के लिए तीस, तीस करोड़ रुपए जमा करना था जो कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन का, वो पैसा जानबूझ करके बंद नहीं किया ताकि उसका काम शुरू ना हो सके।
खबर पर ज्यादा जानकारी दे रही है हमारी संवाददाता विधानसभा में इस समय मौजूद है उर्मिला हमारे साथ जुड़ रही है। उर्मिला, आज चौथे दिन भी फिर से विधानसभा में जो है हंगामा हुआ है और विपक्ष ने फिर से वॉकआउट किया है, क्या है पूरा मामला?
हैं और चौथे दिन में अगर सदन की कार्रवाई की बात की जाए तो सदन की कार्रवाई जहां सुबह 11 बजे शुरू हुई तो वहीं सबसे पहले इस कार्रवाई में प्रश्नकाल से पहले पॉइंट ऑफ ऑर्डर के तहत नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने उन पर ड्रोन के जरिए निगरानी का मामला उठाया और इसके साथ साथ प्रदेश सरकार को चेताया कि वे अधिकारियों को अधिकारियों को जो है अपनी सीमाओं में रहने की जो है नसीहत दें। और इसके साथ साथ जो है नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने जब प्रश्नकाल के दौरान यह मुद्दा उठाया जहां पर थुनाग बागवानी जो कृषि बागवानी विश्वविद्यालय है उसे बंद करने की जो प्रदेश सरकार की तरफ से जो कार्य किए जा रहे हैं उस पर भी नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने प्रश्न किया, तो जिसके जवाब में बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी ने उत्तर दिया कि वे इस तरह का कोई भी जो योजना नहीं कर रही है और ना ही उनके इस तरह के कोई प्रयास हैं।
जयराम ठाकुर का ये ज़रूर कहना था कि पूर्व सरकार में जहां पर भूमि का चयन किया गया था, 10 करोड़ का प्रावधान किया गया था, तो जो प्रदेश सरकार है वो इसे लंबित क्यों कर रही है। हाँ, हालांकि बागवानी मंत्री ने इसका उत्तर दिया, तो वहीं मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भी इसका उत्तर दिया, लेकिन नेता प्रतिपक्ष और विपक्ष जवाब से संतुष्ट नहीं था और जिसके चलते उन्होंने जो है वॉकआउट किया था। आपको बता दें, इसके साथ साथ मुख्यमंत्री जय मुख्यमंत्री ने जयराम ठाकुर पर ड्रोन के जरिए निगरानी के जो प्रश्न था उसके आंसर में ये जवाब दिया कि प्रदेश सरकार द्वारा ऐसा कोई भी कार्य नहीं किया जा रहा है। हालांकि उन्होंने चुटकी लेते हुए ज़रूर विपक्ष पर ही ये कहा कि कहीं ईडी या सीबीआई तो ये कार्रवाई नहीं कर रही, यदि कर रही है तो वे लिखित कार्रवाई करेगी। तो ये तमाम चीज़ें भी देखने को मिली। और आपको बताना चाहेंगे कि अभी फिलहाल जहां पर नेता प्रतिपक्ष और विपक्ष द्वारा फिर से वॉकआउट कर दिया गया था, वॉकआउट के लिए जहां भाजपा विधायक इंद्रदत्त लखनपाल ने जो है विधानसभा अध्यक्ष के उस बयान को लिया जहां पर विधायकों पर जो है एक बहुत ही बयान रहा था कि छः के जो है सिर कलम कर दिए गए हैं और तीन आरी के नीचे, इस तरह के बयान पर जो है उन्होंने कड़ा संज्ञान लिया और उसके जवाब तलब करना भी चाहा, लेकिन इस पर जवाब नहीं मिला। और इस तमाम जो चीज़ें हैं इनसे असंतुष्ट होकर असंतुष्ट होकर विपक्ष ने वॉकआउट किया। हालांकि नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने जब मीडिया से बात की तो उन्होंने उनका ये ज़रूर कहना था कि वे इस तरह से वॉकआउट नहीं करना चाहते थे। हालांकि उनका सिर्फ एक ही मुद्दा था कि विधानसभा अध्यक्ष इस पर माफ़ी मांगे। तो अभी जो आपकी आपको बताएं कि अभी जो स्थिति बनी है वो दो बजे तक विधानसभा स्थगित की गई है।
ठीक है, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।